दोस्तों, अगर आप भी अश्विन और जसप्रीत बुमराह को दुनिया का सबसे खतरनाक गेंदबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, चौथे दिन ही टीम इंडिया के सामने अंग्रेजों ने घुटने टेक दिए तो पूरे England में तो तहलका ही मच गया। यहां तक कि एक बार फिर England के कई बड़े-बड़े दिग्गजों ने एक बार फिर अपना पुराना रोना धोना शुरू कर दिया। कईयों ने तो टीम इंडिया पर बेईमानी के इल्जाम लगा दिए तो कईयों ने तो अपनी टीम को ही खरी खोटी सुना दी। तो आखिरकार England के सबसे खतरनाक टेस्ट खिलाड़ी एलिस्टर कुक से लेकर मोइन अली, केविन पीटरसन, यहां तक कि कप्तान बेन स्टोक्स और इयन मॉर्गन ने बयान देते हुए कैसे सारी हदें पार कर दी। क्या कुछ भारत की जीत पर इन दिग्गजों ने कहा, ये तो हम आपको इस वीडियो में जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है इस टेस्ट मैच में कौन सा खिलाड़ी मैन ऑफ the match बनेगा, नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। भारत और England के बीच दूसरा टेस्ट मुकाबला विशाखापट्टनम के मैदान पर खेला जा रहा है। इस मुकाबले में टीम इंडिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए England के सामने तीन सौ छियानवे रनों का विशाल ट्रायल स्कोर दिया था। इस पारी में यशस्वी जायसवाल ने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए दो सौ नौ रन ठोक दिए थे। इसके बाद England की टीम केवल दो सौ तिरपन रनों पर बुमराह की खतरनाक गेंदबाजी की बदौलत ऑल आउट हो गई थी। फिर टीम इंडिया ने दूसरी पारी में दो सौ पचपन रन बनाकर England के सामने तीन सौ निन्यानवे का विशाल टारगेट रखा है। इस पारी में भारत के लिए सबसे ज्यादा रन शुभमन गिल ने एक सौ चार रन बनाए। तीसरे दिन का खेल खत्म होने तक England की टीम ने चौदह ओवर में एक विकेट गंवाकर सड़सठ रन बना लिए थे। चौथे दिन का खेल शुरू हुआ तो England के बल्लेबाज बेहद आक्रामक अंदाज में नजर आ रहे थे। पहले तो भारतीय गेंदबाजों की जमकर धुनाई कर रहे थे, अपना विकेट गंवाने का नाम नहीं ले रहे थे। लेकिन कप्तान रोहित शर्मा हैरान और परेशान होकर गेंद फेंकने के लिए अक्षर पटेल को थमाई। तब उन्होंने इस ओवर की पांचवी गेंद पर पहले रेहान अहमद को पवेलियन का रास्ता दिखाकर विकेट का खाता खोला और फिर उसके बाद रोहित शर्मा ने मास्टर प्लान बनाकर अश्विन से गेंदबाजी करते हुए उनतीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर पहले ऑली पोप को पवेलियन का रास्ता दिखाया। ऑली पोप तेजी से रन बना रहे थे, लेकिन तेईस बनाकर पवेलियन लौट गए। फिर उसके बाद अश्विन ने रुकने का नाम नहीं लिया। खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखाते हुए इकतीसवें ओवर की अंतिम गेंद पर अश्विन ने जो रूट को भी पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। रूट केवल सोलह रन बनाकर पवेलियन लौट गए। England के चार बल्लेबाज बहुत जल्द पवेलियन जा चुके थे, लेकिन जैक क्रॉली मैदान पर टिके हुए थे। लेकिन रोहित शर्मा ने एक बार फिर सबसे अधिक भरोसा जताकर गेंद कुलदीप यादव के हाथों में थमाई और उन्होंने अपनी फिरकी का जादू दिखाते हुए क्रॉली को पवेलियन का रास्ता दिखाकर England की टीम की कमर तोड़ दी। क्रॉली तिहत्तर रन बनाकर पवेलियन लौटे। फिर तो भारतीय गेंदबाज रुकने का नाम नहीं लिए। जसप्रीत बुमराह ने खतरनाक गेंदबाजी कर जॉनी बेयरस्टो को पवेलियन का रास्ता दिखाया। उसके बाद England टीम लड़खड़ाती चली गई और भारतीय टीम ने एक के बाद एक कई विकेट निकालकर इस मैच को बड़ी आसानी से अपने नाम कर लिया। भारत की जीत देखकर पूरा हिंदुस्तान खुशी से झूम रहा था, तो वहीं England के बड़े-बड़े दिग्गज तो रोना धोना शुरू कर चुके थे। फैट टीम इंडिया पर बेईमानी का आरोप लगाते हुए बहुत कुछ कह डाला। तो चलिए अब हम आपको सुनाते हैं किन-किन दिग्गजों ने क्या कुछ बयान में कहा है। England के सबसे खतरनाक बल्लेबाज केविन पीटरसन ने अपनी टीम की हार देखकर भारत पर अपना गुस्सा निकालते हुए कहा कि मैं अपनी टीम के प्रदर्शन से बेहद निराश हूं।
लेकिन इस मैच में एम्पायर ने काफी बेईमानी की है। हम ये मुकाबला जीत सकते थे, लेकिन एम्पायर ने हमारा साथ नहीं दिया। वहीं England टीम के कप्तान बेन स्टोक्स भी हार पर टीम इंडिया को बेईमान बताते हुए बयान दिया और कहा कि हम ये मुकाबला जीत रहे थे, लेकिन हमारे कई बल्लेबाजों को एम्पायरों ने गलत आउट देकर मैच का पूरा रुख पलट दिया, वरना हम ये मुकाबला किसी भी हाल में जीत जाते। भारत में अक्सर बेईमानी होती है, मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है। एम्पायरों ने हम लोगों के साथ बहुत गलत किया, हमने कभी सोचा नहीं था। England के सबसे खतरनाक ऑलराउंडर खिलाड़ी और महेंद्र सिंह धोनी के सबसे अच्छे मित्र मोइन अली ने भी अपनी टीम की हार को देखकर भारत पर भड़कते हुए कहा कि मैंने सोचा था कि भारत में भी बेईमानी हो सकती है, लेकिन एम्पायर ने मिलकर हमारी टीम को हराया, जिसमें मैं बेहद निराश हूं। हमारे बल्लेबाजों ने भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं दिखाया, जिसकी वजह से हम ये मुकाबला हार गए। वहीं England के सबसे खतरनाक बल्लेबाज इयन मॉर्गन ने भी बयान देते हुए कहा है कि भारतीय खिलाड़ियों ने प्रदर्शन बहुत शानदार दिखाया, जिसकी वजह से उन लोगों ने मैच जीता, लेकिन एम्पायरों ने हम लोगों के साथ बेहद गलत किया, उन्हें बेईमानी नहीं करनी चाहिए थी। यह बेहद हैरान कर देने वाला मामला है। कई बल्लेबाज हमारे आउट नहीं थे, लेकिन वो पवेलियन लौट गए। England टीम के सबसे खतरनाक टेस्ट बल्लेबाज एलिस्टर कुक ने भी बयान देते हुए कहा कि टीम ने शानदार प्रदर्शन दिखाया, खेल में जीत और हार लगी रहती है। हमें उम्मीद है कि हमारे खिलाड़ी अगले टेस्ट मैच में बेहतरीन प्रदर्शन करेंगे और टीम इंडिया को करारा जवाब देंगे। लेकिन एम्पायरों ने हम लोगों के साथ नाइंसाफी की, जिसके कारण हम ये मुकाबला हार गए, मगर हम इसका बदला अगले मैच में जरूर लेंगे। साथ ही England के ऑल टाइम दिग्गज खिलाड़ी नासिर हुसैन ने भी अपनी टीम की हार पर निराश होते हुए बयान दिया और कहा कि टीम ने बेहतर प्रदर्शन किया, लेकिन हम यह मुकाबला जीत नहीं सके। भारतीय टीम के गेंदबाजों ने शानदार गेंदबाजी की, लेकिन इस मैच की मिली हार पर हम अगले मैच में जरूर बदला लेंगे। कहीं ना कहीं हम लोगों का लॉग अभी भी इस मैच में साथ नहीं दिया, हमारा कोई भी बल्लेबाज मैदान पर सेट नहीं हो सका। तो दोस्तों, देखा आपने किस तरह से टेस्ट मैच में मिली हार पर बॉक्स खिलाते हुए England के बड़े-बड़े दिग्गजों ने रोना धोना शुरू कर दिया। मगर अब आपको क्या लगता है इस टेस्ट मुकाबले में कौन सा खिलाड़ी मैन ऑफ द मैच बनेगा, नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और अब दुनिया भर के दिग्गजों के रिएक्शन भी निकलकर सामने आए हैं। जी हां दोस्तों, सबसे पहले तो केविन पीटरसन ने कहा है कि मैं अपनी टीम में बहुत डिसअपॉइंट हूं, हम आसानी से ये चेस कर सकते थे, लेकिन आप भारत को कभी भी कमजोर नहीं समझ सकते, खासतौर पर जब उन्होंने अपने हिसाब से पिच बनवाई हो। पिच से उनके गेंदबाजों की इतनी ज्यादा स्पिन मिल रही है, तब कभी भी लक्ष्य चेस करना आसान नहीं होता है। खासतौर पर बुमराह जिस फॉर्म में थे, ashwin जैसे दिग्गज आपके सामने थे, इसका पूरा क्रेडिट कहीं ना कहीं टीम इंडिया को दिया जाना चाहिए। तो वहीं दूसरी तरफ सचिन तेंदुलकर ने टीम इंडिया को बधाई देते हुए कहा, बहुत बहुत बधाई हो टीम, आप सभी कमाल के हैं, आपकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। ashwin, यशस्वी, गिल, कुलदीप, अक्षर, किसी के भी योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। ये एक टीम गेम है और आप लोगों ने दिखा दिया है कि एक टीम के तौर पर आप दुनिया में नंबर वन है। आप सबको इस शानदार जीत की बहुत बहुत बधाई। यहां तक कि खुद शोएब अख्तर भी टीम इंडिया के मुरीद हो गए हैं। उन्होंने कहा कि आप भारत में जाकर भारत को कभी भी नहीं हरा सकते। पहला टेस्ट मैच केवल तुक्का था, अब दूसरे मैच से टीम इंडिया ने दिखा दिया है कि आखिर क्यों भारत के मेहमानों को जीत हासिल करना नामुमकिन होता है। यह तो केवल ट्रेलर था। ashwin ने जिस तरीके से गेंदबाजी की, बुमराह ने जैसी बॉलिंग की, मुझे नहीं लगता कि इस पूरी सीरीज में अब England एक भी मैच जीत पाएगी। तो केवल वही नहीं, उनके अलावा England के कोच ब्रेंडन मैकुलम का गुस्सा तो फूट पड़ा है। उन्होंने कह दिया कि ऐसा नहीं था कि हम ये मैच, ये लक्ष्य चेज नहीं कर सकते थे, लेकिन मैदान में कई ऐसी चीजें हुई जो हमारे हक में नहीं गईं। टीम इंडिया ने अपनी काबिलियत से नहीं बल्कि अपनी रणनीति से हमें यह मुकाबला हराया है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। हमें पता था चुनौती बहुत मुश्किल होगी और हमें ये हार स्वीकार है, लेकिन अभी टेस्ट सीरीज खत्म नहीं हुई है। मुझे अभी भी लगता है कि हम ये सीरीज जीत सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैकुलम का कॉन्फिडेंस तो देखने लायक था, लेकिन रिकी पॉन्टिंग ने उनकी बोलती बंद करते हुए कह दिया कि यदि England इस हार के बाद भी यह सोच रही है कि वो इंडिया में सीरीज जीतेंगे तो यह किसी बेवकूफ़ी से कम नहीं है। मुझे नहीं लगता 2012 में कोई भी भारत में टेस्ट सीरीज जीत पाया है और टीम इंडिया जीतने भी नहीं देगी। उनके पास ऐसे गेंदबाज और बल्लेबाज हैं जिनसे पार पाना फिलहाल England के बस की बात नहीं है। परिस्थितियां भी भारत के हक में हैं जो टीम इंडिया को इनविजिबल बनाती हैं। मुझे लगता है टीम इंडिया 4-1 से यह टेस्ट सीरीज जीतेगी। उतना ही नहीं, अंत में खुद धोनी ने कहा कि आखिर हमने एक बार फिर साबित कर दिया कि हम क्यों दुनिया की सबसे बेहतर टेस्ट साइड हैं। रविचंद्रन ashwin हमेशा ही बेस्ट ऑप्शन रहे हैं। जब भी भारत में मैच होता है तो ashwin यदि मैदान में है तब विरोधी टीम जीतने का सोच भी नहीं सकती है। पिछले मैच में हो सकता है England ने बाजी मार ली, लेकिन अब पूरी सीरीज में टीम इंडिया का ही बोलबाला रहने वाला है। मैं सभी को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं। ashwin, अक्षर, गिल, यशस्वी सभी कमाल के थे। तो दोस्तों सच में पूरी दुनिया में केवल भारत का बोलबाला है, लेकिन अब आपको क्या लगता है कि टीम इंडिया की जीत का सबसे बड़ा हीरो कौन है? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों इंडिया और England के बीच दूसरे टेस्ट का रोमांचक चौथे दिन पहुंचा था, जहां पहली पारी में टीम इंडिया ने जायसवाल के आतिशी दोहरे शतक की बदौलत तीन सौ छियानवे रन बनाए, तो जवाब में बुमराह के छह विकेटों की बदौलत England को केवल दो सौ तिरपन रनों पर समेट दिया। तीसरी पारी में जब टीम इंडिया उतरी तो इस बार शुभमन गिल का बल्ला गरजा, उन्होंने एक तूफानी शतक ठोका, टीम इंडिया को दो सौ पचपन रनों तक पहुंचाया। उनकी धाकड़ बल्लेबाजी के दम पर टीम इंडिया ने तीसरी पारी में कुल तीन सौ अट्ठानवे रनों की लीड अंग्रेजों पर बनाकर उन्हें तीन सौ निन्यानवे रनों का लक्ष्य सौंपा। तीसरे दिन का खेल खत्म होने तक England के धाकड़ बल्लेबाजों ने चौदह ओवर खेलकर अपनी टीम को सड़सठ रनों तक पहुंचा दिया था, जहां जैक क्रॉली पचास गेंद पर उनतीस रन बनाकर नाबाद थे तो रेहान अहमद नौ रन बनाकर उनका बखूबी साथ निभा रहे थे। टेस्ट क्रिकेट में उन्होंने बेसबॉल का अंदाज दिखाते हुए अपनी जीत के इरादे तो साफ तौर पर जाहिर कर दिए थे। चौथे दिन की सुबह एक बार फिर ये दोनों खिलाड़ी अपनी टीम को जीत की तरफ अग्रसर करने के इरादे से उतर चुके थे। दूसरी तरफ खड़ी थी कप्तान रोहित की पलटन, जिन्हें जल्द से जल्द नौ विकेट चाहिए थे। पहले ओवर में रोहित ने अपने ब्रह्मास्त्र बुमराह को गेंदबाजी सौंप दी। आते उन्होंने अपनी आग उगलती हुई गेंदबाजी से पहला ओवर मिडन निकाल दिया। हालांकि सबसे बुरी खबर तो ये थी कि टीम इंडिया को शुरुआत में कोई भी सफलता हासिल नहीं हो पाई। बुमराह और अक्षर पटेल ने शानदार गेंदबाजी करते हुए दोनों बल्लेबाजों को खूब छकाया, खूब परेशान किया, लेकिन ये दोनों विकेट गिरने को तैयार ही नहीं थे। यहां तक कि जहां क्रॉली ने बुमराह को शानदार चौका लगाकर चौथे दिन की सुबह आक्रामक रुख अपनाना शुरू किया, तो नाइट वॉचमैन के रूप में उतरे रहमान अहमद ने तो अक्षर पटेल के खिलाफ अठारहवें ओवर की पहली गेंद पर ही मैदान के दो कोणों पर दो ताबड़तोड़ चौके लगाकर रोहित शर्मा और टीम इंडिया की चिंता को बढ़ा दिया था। भारतीय टीम ने छह ओवर फेंक दिए थे, लेकिन कोई भी सफलता टीम इंडिया को नहीं मिल पाई थी।
20 ओवर में England ने तिरासी रन बना डाले थे। ऐसा लग रहा था England आसानी से जीत की तरफ बढ़ रही है। इन्होंने अपने तूफानी बल्लेबाजी से मुकाबले को बराबरी पर ला खड़ा किया था, जहां से मैच किसी भी तरफ जा सकता था। इक्कीसवें ओवर की पहली गेंद पर एक बार फिर क्रॉली ने बुमराह का स्वागत विकेट के बिल्कुल पीछे चौके से कर दिया था। रोहित के पसीने छूट चुके थे, उनकी कोई भी रणनीति काम नहीं कर पा रही थी। पूरे स्टेडियम में पिन ड्रॉप साइलेंस था, क्योंकि टीम इंडिया दबाव में नजर आ रही थी। यहां तक कि बाईसवें ओवर की दूसरी गेंद पर रोहित के हाथों से एक बेहतरीन चौका निकल गया। वो स्लिप में खड़े थे। हालांकि कैच मुश्किल था, लेकिन रोहित के लेवल के हिसाब से कैच होना चाहिए था। इसके बाद तो पूरे हिंदुस्तान में और भी ज्यादा मायूसी छा गई। लेकिन पांचवी गेंद पर अक्षर पटेल ने ईंट का जवाब पत्थर से देते हुए रेहान अहमद को अपने जाल में फंसा लिया। अक्षर ने अपनी जादुई फिरकी से अहमद को एलबीडब्ल्यू किया। एम्पायर की उंगली खड़ी हो गई और टीम इंडिया को दिन की पहली सफलता हासिल हो गई थी।